Hey guys, how are you all? Dear students, आज हम लोग जो हैं animal kingdom चैप्टर के अंदर phylum platyhelminthes पढ़ना स्टार्ट करेंगे। एक पॉइंट यहाँ मैं सबको समझा देती हूँ, जो बच्चे पहली बार को चैनल के ऊपर पढ़ रहे हैं या ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, उसमें काफ़ी बच्चे कंफ्यूजन के अंदर हैं कि मैम चैप्टर चल कौन सा रहा है, ठीक है, because they are actually able to see varieties of lectures and then they get confuse कि एक्चुअल में which chapter is right now running, ठीक है। तो मैं तुम लोगों को क्लियर कर देती हूँ बच्चा लोग, अभी हम लोग ऑलरेडी चार चैप्टर्स ऑनगोइंग साथ में लेके चल रहे हैं, जिसके अंदर कौन कौन से चैप्टर हैं इसकी डिटेल आपको जब भी चाहिए हो आप लोग gravitycircle चैनल के ऊपर जाएं, the gravity circle biology channel you are as here able to see, right. इसके ऊपर आप जब भी जाओगे ना, you will get the playlist over here, the playlist section, ठीक है, class 11th animal kingdom. अब इसमें जितने भी लेक्चर्स हो गए सारे के सारे इस प्लेलिस्ट के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर भी class 11th के अंदर बॉटनी पोर्शन में चल रहा है, उसकी प्लेलिस्ट ये रही। ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर जो है वो भी ऑलरेडी ऑनगोइंग है, जहां पर मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर मैंने गैमेटोजेनेसिस तक पढ़ा दिया है, वो लिस्ट यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। Reproduction and organisms chapter complete कर चुकी हूं मैं, लिविंग वर्ल्ड चैप्टर कंप्लीट कर चुकी हूं मैं, और sexual reproduction and flowering plants जो है वो हमारा कल से स्टार्ट होने वाला है। तो बेसिकली हम लोग कर क्या रहे हैं, we are actually running simultaneously different different chapters so that सारी की सारी क्लास के बच्चों के चैप्टर्स कवर हो पाए और सिलेबस थोड़ा सा जल्दी रेट पे कंप्लीट हो पाए, क्योंकि अगर मैं एक एक चैप्टर को लेके करवाना स्टार्ट करूंगी तो वो चीज़ जो है वो थोड़ा सा डिले हो जाएगी, सिलेबस कंप्लीशन टाइम पे नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो I think I think that and I hope that आप लोग समझ पा रहे हैं कि क्या कॉन्सेप्ट है, किस कॉन्सेप्ट के ऊपर हम लोग ये चैप्टर्स लेके साथ में रन कर रहे हैं, ताकि एक ड्रॉपर बच्चा भी पढ़ना चाहे तो वो पढ़ सके, 11th वाला भी पढ़ सके और 12th वाला भी साइमल्टेनियसली पढ़ सके, उसको जो भी चैप्टर पढ़ना है वो वो पढ़ सके। ओके, हाउएवर ये सारे के सारे चैप्टर्स जो हमारे चल रहे हैं ना, these all the chapters are going according to the chapter wise pattern, ठीक है। लेकिन अगले क्लास से मैंने ये सोचा हुआ है कि अगर वो चैप्टर हमारे एनसीईआरटी के अंदर रिड्यूस सिलेबस जो है हमारा, सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशन में रिड्यूस सिलेबस जो है हमारा, उसके अंदर काउंट नहीं हो रहा है, तो उस चैप्टर को हम लोग आखिरी में करेंगे rather than doing it in between, क्योंकि I don't want any loss of any of the student who is going to appear in the class 12th board examinations this year. Okay, and dear students, we do also have a Gravity Circle chemistry channel, as you all know. तो केमिस्ट्री चैनल में mrityunjaypandya sir is dealing with all the chemistry portion and he is teaching brilliantly, and you you all need to actually watch the lectures on time. Okay, so now we are going to start with the platyhelminth. अब थोड़ा थोड़ा सा क्लैरिटी आई ना, समझ आई ना, ठीक है। चलो अब प्लेटीहेलमिन्थ समझा रही हूँ।
देखो बात करते हैं एकदम बिल्कुल कहानी के फॉर्म में समझेंगे, चीजें बहुत ईजी हो जाती हैं, ठीक है। तो phylum प्लेटी हेलमिंथ में अपन सोचते हैं कि प्लेटी का क्या मतलब है और हेलमिंथ का क्या मतलब है। अब आप लोगों ने कभी भी अगर डॉक्टर्स के पास में गए हो बचपन में, छोटे बच्चों को अपन सुना वॉर्म डिजीज ज्यादा हो जाती है, हेलमिंथ इन्फेक्शन ज्यादा होते हैं, पेट दुख रहा है, पेट में कीड़े हो गए, सुना है हेलमिंथ इन्फेक्शन, ठीक है। तो क्या होता है, हेलमिंथ का मतलब होता है बेसिकली वॉर्म, है ना। हालांकि हालांकि इसको बोलना ज्यादा उचित है वॉर्म लाइक, क्योंकि वॉर्म तो बहुत सारे हो सकते हैं। वॉर्म तो एनिलिडा के अंदर भी हो सकता है, वॉर्म तो हम बोलेंगे कि एस्केलमिन्थीज में भी हो सकते हैं। वॉर्म लाइक शब्द को हम लोग हमेशा हेलमिंथ शब्द बोलते हैं, कीड़े की तरह, पर अभी कीड़ा तो आर्थ्रोपोडा है ना, तो हिंदी जो है वो बिल्कुल बायोलॉजी से बहुत अलग जाती है कई बार, ठीक है। तो मैं क्लियरली बोल दूं, प्लीज इसको कीड़ा मत बोलना, दिस इज नॉट अ कीड़ा एट ऑल, ठीक है। This is going to be platyhelminth, जिसका शेप अपीयरेंस वॉर्म के जैसा होता है, ठीक है। किस प्रकार का वॉर्म, अब दूसरी बात, प्लेटी आगे लिखा है यहाँ पर, प्लेट जैसा वॉर्म, ठीक है। प्लेट कैसी होती है भाई, खाना खाते हैं तो अपन उसमें थाली कैसी होती है, फ्लैट होती है जनरली, राइट। तो प्लेटी का मतलब हो जाएगा फ्लैट। तो ये जो वॉर्म्स हैं ये है फ्लैट वॉर्म्स, जैसे कि ये दिख रहा है, इसको देखो तुम लोग कैसा सा अपीयरेंस है इसका, सो ब्यूटीफुल, ठीक है। ये है फ्लैट वॉर्म, आपने को समझ में आ रहा है देखते से ही कहीं ना कहीं कि ये एक्वेटिक एरिया में पाया जा रहा होगा, क्योंकि इसका फोटो मैंने यहाँ लिया है, राइट। परंतु इनकी हैबिटेट वेरिएबल हो सकती है, ये फ्रेश वाटर में भी पाए जा सकते हैं, ये मेराइन वाटर में भी हो सकते हैं, पर ये बहुत कम होते हैं जो कि इस तरीके से आराम से जिंदगी जी रहे हैं। अधिकतर फॉर्म्स इनके ऐसे होते हैं जो कि किसी ना किसी की बॉडी के अंदर अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट कर रहे होते हैं। और इसीलिए हम लोगों को ये समझना जरूरी है कि phylum प्लेटीहेलमिंथ के मेंबर्स जो हैं ये फ्री लिविंग तो होते हैं पर कम होते हैं, और ज्यादातर कैसे होते हैं ये सारे के सारे, they are maximally dependent on anyone else, ठीक है, to obtain their nutrition, to live, ठीक है, to get a place for living etcetera. They will reside in the body of anyone else, and thereby we are able to say that the phylum Platyhelminth members can be either free living or parasitic dependent. ठीक है, समझ गए। चलिए, तो हम पहली बात तो अब मैं तुमको इस phylum प्लेटीहेलमिंथ की एक ब्रॉड एस्पेक्ट में डेफिनेशन बताती हूँ, जिसमें हम इतने सारे पॉइंट्स कवर करेंगे कि तुम्हें अगर ये पॉइंट कवर हो गए तो तुम्हें प्लेटीहेलमिंथ का कोई भी क्वेश्चन आए तुम गलत नहीं करोगे, ठीक है। क्योंकि जनरलाइज animal kingdom चैप्टर के ऊपर जब भी क्वेश्चंस आते हैं ना, अगर वो किसी phylum के रिस्पेक्ट में है तो वो कोई एक कैरेक्टर के ऊपर बात नहीं करते हैं, ठीक है। They can take up multiple characters all together. जैसे कि पूछ लिया हमसे कि ऐसा ऑर्गेनिज्म बताना है जिसका ओपन ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम भी हो, उसके थ्री पेयर अपेंडेजेस भी हो, ठीक है। और ये सब बातें समझ के हमें लगता है हाँ ये आर्थ्रोपोडा का होगा, phylum से पूछा तो, क्लास पूछा तो हम इंसेक्टा बोल देंगे, राइट। ऐसे पूछ लिया कि ऐसा कोई ऑर्गेनिज्म बताना है जिसकी डिप्लोब्लास्टिक बॉडी भी हो, उसके पास सेल लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन भी हो, उसके पास में कोआनोसाइट नाम के स्पेशलाइज्ड सेल्स भी हो, वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी हो, तो हम बोल देंगे phylum पॉरीफेरा, ठीक है। तो एक कैरेक्टरिस्टिक के ऊपर animal kingdom चैप्टर में जनरली बात नहीं होती, we need to take up all the characteristics of that individual organism which is a representative of this particular phylum, ठीक है, समझ आया। तो ये देखो कितना क्यूटू सा अपना phylum platyhelminthes का फ्लैट सा मेंबर अपने को दिख रहा है, एकदम पत्ती की तरह है, पानी के अंदर तैर रहा है, खाना ढूंढ रहा है, ठीक है, खाना ढूंढ रहा है ये, ओके। इस प्रकार से जब भी ये अपने हेड को घुमा के आगे की तरफ बढ़ रहे होते हैं या मुड़ मुड़ के देख रहे होते हैं, जनरली खाना ढूंढ रहे होते हैं, ओके। चलिए देखते हैं, तो phylum platyhelminthes के मेंबर की बात करते हैं, ये होते कैसे हैं। ये वो पहले ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं। अभी तक हमने पढ़े थे phylum पॉरीफेरा, जिसके पास तो कोई ऑर्गेनाइजेशन की बात ही नहीं करते हम लोग, सेल लेवल होता है ना, टिश्यू नहीं होता। फिर आता है हमारा सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा, और उनको हमने कहा था डिप्लोब्लास्टिक, दो जर्म लेयर वाले। ये पहला ऐसा ऑर्गेनिज्म है phylum platyhelminthes, पैसा, पहला ऐसा phylum है जो कि ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, जिसके पास तीनों जर्म लेयर्स होती हैं, मतलब कि एक्टोडर्म भी होती है, एंडोडर्म भी होती है और मेसोडर्म भी आ गई, ठीक है, तीनों आ गई। अच्छा, बढ़िया बात। अब जब हमारे सामने मेसोडर्म आ जाती है ना, उसके बाद ही हम लोग सीलोम है कि नहीं है ये वाली बात आगे रख सकते हैं, ठीक है, आए बात समझ में। तो अगर मैंने पूछा कि एक मिनट रुको, फोन साइलेंट कर लिया, मालूम पड़ा कि फोन आ जाता है बीच में, <clears throat> फिर बच्चे लिखते हैं रिंगटोन अच्छी है कि नहीं है। <laughs> ठीक है, देखो तो अभी मैं बोल रही हूँ यहाँ पर ट्रिप्लोब्लास्टिक हमारे क्लियर हो गया, दिमाग में बिल्कुल सही साइड बैठ गया। ए सीलोमेट देखते हैं, ए सीलोमेट, ठीक है, कैविटी है कि नहीं है, साफ मालूम पड़ रहा है कि कैविटी इसकी बॉडी में नहीं है, तभी तो इसकी बॉडी कैसी है, फ्लैट बॉडी है, ठीक है। अगर बॉडी में कैविटी होती है तो बॉडी कैसे हो जाती है, सिलिंड्रिकल हो जाती, थोड़ा सा डिफरेंट शेप होता, पर ये फ्लैट बॉडी वाले ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर कोई कैविटी नहीं प्रेजेंट है। कैविटी कहाँ पर अगर पूछे तो कोई बॉडी वॉल और अंदर की तरफ जो एलिमेंट्री कैनाल होती है ना, उसके बीच में कोई कैविटी है क्या, उसके बीच में कोई खाली जगह है क्या, खाली जगह नहीं है, नहीं है तो क्या बोल देंगे, एसीलोमेट, ठीक है, आया समझ में। तो ये हो जाएंगे ट्रिप्लोब्लास्टिक, ये हो जाएंगे एसीलोमेट, ये होते हैं अनसेग, कैसे हो जाएंगे ये सारे ऑर्गेनिजम्स, अनसेगमेंटेड, ठीक है। तो हमें ये पॉइंट भी क्लियर हो गया कि इनकी बॉडी के अंदर हमें कोई भी सेगमेंट्स नजर नहीं आ रहे, जैसे कि हमें आगे आने वाले कुछ फाइलम्स में, जैसे कि अर्थवॉर्म वाला हो जाता है हमारे पास phylum एनालिडा, उसके अंदर बॉडी के सेगमेंट होते हैं, इनके पास ऐसे कोई सेगमेंट प्रेजेंट नहीं है।
ये बायलेटरली सिमेट्रिकल ऑर्गेनिजम्स हैं। बायलेटरली सिमेट्रिकल का मतलब हो जाएगा कि एक प्लेन ऑफ डिवीजन से ये ऑर्गेनिज्म की बॉडी लेफ्ट और राइट इक्वल हाफ में डिवाइड हो सकती है, तो they will become bilaterally symmetrical, ठीक है। They do not have any circulatory system, they do not have any anus. जब किसी ऑर्गेनिज्म के पास में एनस नहीं होता, but they do have a mouth, पर माउथ होता है, मतलब कि सिर्फ एक सिंगल अपर्चर होता है, वही अपर्चर से हम बोलेंगे फूड की एंट्री होगी और वही अपर्चर से फीकल मैटर एग्जिट करेगा। सिंपल बात। इस प्रकार के बॉडी प्लान को हम लोग बोलते हैं ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान। तो इनके पास हो जाएगा ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान। और साथ ही में डाइजेस्टिव सिस्टम हमें मालूम पड़ गया है कि कंप्लीट टाइप नहीं है क्योंकि एक सिंगल ओपनिंग है, इसीलिए हम यहाँ पर एक पॉइंट ये नया नोट कर लिया हमने, और एक और पॉइंट आ जाएगा हमारे सामने, incomplete digestive system, digestive system, ठीक है, इतना आया। फिर इनके पास में प्रोटोनेफ्रिडियल सिस्टम होता है, ये मैं आगे पढ़ाने वाली हूँ, उसको देखते हैं हम लोग क्या है ये। पैरेन्काइमा टिश्यू क्या होता है ये भी दिखाऊंगी, और स्पाइरल क्लीवेज डेवलपमेंट क्या है ये भी दिखाते हैं। देखो सिंपल बात समझते हैं, पहले हमें समझ में आ गया कि ये ऑर्गेनिजम्स वो हैं जिनके पास पहली बार के लिए triploblastic level of organise, triploblastic germ layers present है, तीन जर्म लेयर्स प्रेजेंट इनके पास में होती हैं पहले ऐसे ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। कोई सीलोम इनके पास में नहीं होती, ये सेगमेंटेड नहीं होते, ये बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं पहली बार के लिए। अभी इनके पहले जो भी थे वो रेडियली सिमेट्रिकल थे, ठीक है। सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता, एनस इनके पास में नहीं होता, लेकिन माउथ इनके पास में होता है। इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम इनके पास में होता है, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान इनके पास में होता है, इनके पास में एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है, सर्कुलेटरी नहीं होता, ठीक है। और इनके पास में मेसोडर्म किस प्रकार से ओरिएंटेड है ये हम चीजें अभी देख रहे हैं। This is clear. अब आते कुछ एक पॉइंट्स पे, जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स जो है इसके, या, अ, एक मिनट है ना, इसको ये पीछे रह गया, कोई बात नहीं, मैं यहाँ लिख देती हूँ बॉडी फॉर्म, ठीक है, बॉडी फॉर्म लिखा है वहां पे। तो अब देखो इसका बॉडी फॉर्म समझते हैं तो मैं बहुत क्लियर हो जाएगा चीजें, ध्यान दोगे तो ध्यान दो। देखो ये दिख रहा है मुझे यहाँ ऑर्गेनिज्म, इसका मुझे एक हिस्सा ये दिख रहा है और मुझे एक पीछे वाला हिस्सा ये दिख रहा है, राइट। मैं ऐसे ऑर्गेनिज्म को जिसका मुझे एंटीरियर और पोस्टीरियर एंड समझ आ रहा है, मैं यहाँ पर एंटीरियर बोल दूंगी, यहाँ पर मैं पोस्टीरियर बोल दूंगी, ठीक है। अब मेरे को बताओ कि अगर मैंने ऐसी कोई लाइन पास करी होती है जो कि इसके बिल्कुल बीचों बीच से जा रही होती तो क्या ये लेफ्ट और राइट में डिवाइड नहीं हो जाता? हो जाता, ठीक है। तो लेफ्ट और राइट में डिवाइड हो सकता है क्योंकि इसीलिए हम लोग बोल रहे हैं इसको बायलेटरली सिमेट्रिकल है।
एक और पॉइंट समझते हैं, वो पॉइंट क्या है देखो, वो पॉइंट ये है कि इसकी बॉडी क्योंकि इस प्रकार से नहीं है कि सिलेंडर की तरह प्रेजेंट हो कि चारों दिशाओं से पानी सराउंड कर रहा है, ऐसा तो नहीं है ना। इसकी बॉडी कैसी है, फ्लैट बॉडी है। अगर कोई ऑर्गेनिज्म की फ्लैट बॉडी है तो एक ऊपरी हिस्सा होगा और एक नीचे हिस्सा होगा, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करती हूँ, इमेजिन करो तुम लोग डायरेक्टली कॉकरोच को, क्योंकि वो तुम्हारे इमेजिनेशन में आसान है। कॉकरोच को इमेजिन करो तो ब्राउन वाला पोर्शन जो होता है वो हमें ऊपर की तरफ दिख रहा होता है, right, brown portion, dark brown wings वाला। और कॉकरोच को कभी तुमने मारा हो अगर तो उसको उल्टा कर देते हैं फिर अपन, ताकि वो चल नहीं पाए, फिर वो ऐसे ऐसे पाँव हिला रहा होता है, राइट। तो वो पीछे वाला पोर्शन है, है ना। तो जो ऊपर वाला पोर्शन है उसको हम बोलते हैं डॉर्सल साइड, ये डॉर्सल हो गया। और जो नीचे हो जाएगा ना इसका, वो हो जाएगा वेंट्रल साइड। आ गया समझ में कि नहीं, ठीक है। तो इसका मैं अगर बॉडी की बात कर रही हूँ तो मैं क्या ये बोल सकती हूँ क्या कि इसकी जो बॉडी है इसका ये डॉर्सल साइड है भाई साहब, और ये वाला जो साइड है ये हो जाएगा इसका वेंट्रल साइड, है ना। आया समझ में? डॉर्सल और वेंट्रल दोनों बात समझ आई? डॉर्सल और वेंट्रल साइड से इसका शरीर कैसा है, फ्लैट है। तो हम क्या बोलते हैं कि ये वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि बायलेटरली सिमेट्रिकल हैं और डॉर्सो वेंट्रली फ्लैट हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक वॉर्म्स हैं। तीनों बातें क्लियर हो गई, ठीक है, तीनों बातें क्लियर हो गई। पहला पॉइंट क्लियर। सेकंड देखते हैं, बॉडी शेप किस प्रकार का है। बॉडी शेप इनके वेरिएबल हो सकते हैं। वेरिएबल का मतलब कि इनकी बॉडी वॉर्म लाइक तो है, पर वॉर्म किस प्रकार का है, क्या ये वो फ्लैट वॉर्म है कि लंबा वॉर्म है कि पत्ते ऐसा शेप है, क्या है क्या इसका शेप। तो इसके शेप विभिन्न प्रकार के हो सकते हैं। यहाँ देखते हैं हम लोग तो ये हमें लग रहा है लीफ जैसा, राइट, ये भी हमें लग रहा है लीफ जैसा, ठीक है, ये हमें कुछ अलग ही लग रहा है पर फिर भी लीफ जैसे लग रहा है, और ये हमें लग रहा है रिबन जैसा, रिबन की तरह, ठीक है। तो मैं क्या बोलूँ, इसकी बॉडी कैसी है, हम बोल सकते हैं इसकी बॉडी जो है वो लीफ जैसी भी हो सकती है, वो रिबन जैसी भी हो सकती है। ये होते फ्लैट है पर उनकी लेंथ वेरिएबल हो सकती है। ये सेकेंड पॉइंट हमारा क्लियर हो गया, ठीक। तीसरा देखते हैं। तीसरा ये है कि इनकी साइज डायमेंशंस क्या है, क्या हमें ये नेकेड आई से दिख सकते हैं कि नहीं दिख सकते? तो दिख सकते भी हैं और नहीं भी दिख सकते, दोनों पॉसिबिलिटी है। कुछ एक फॉर्म्स इनके इतने छोटू हैं कि वो माइक्रोस्कोपिक हैं, we are not able to see them with the help of naked eyes. और कुछ एक फॉर्म्स इतने ज्यादा लंबे होते हैं कि उनकी प्रेजेंस जो है वो बहुत रिमार्केबल है, आसानी से देखी जा सकती है। जैसे कि 10 से 15 मीटर लंबा होता है taenia सोलियम। taenia इंटेस्टाइन में रहता है हमारे जाके, अगर डिजीज्ड पेशेंट है तो taenia सोलियम 10 से 15 मीटर लंबा हो सकता है। आप समझ लो कितना लंबा होगा वो, राइट। तो these organisms length is variable, they it can be from a leaf size और shape to the ribbon size और शेप, ओके।
नेक्स्ट आता है शब्द हमारे सामने, इनकी बॉडी में एंटीरियर पोस्टीरियर मैंने डिमार्केट कर दिया। मैं तुमको बताया ऑलरेडी कि ये जो ग्रीन मैंने बनाया था ये एंटीरियर हो गया और जो पीछे वाला भाग बनाया पोस्टीरियर हो गया, बराबर। ये एंटीरियर और पोस्टीरियर शब्द का इस्तेमाल हमने पहली बार करा है, ठीक है। अभी तक हमने हाइड्रा वगैरह के अंदर एंटीरियर और पोस्टीरियर वर्ड के बारे में बात नहीं करी थी, यहाँ पर करेंगे। इनके पास में एंटीरियर एंड ऑफ बॉडी जो है वो स्पेशलाइज हो गया है। किस हिसाब से स्पेशलाइज हो गया है तो ये देखते हैं, स्पेशलाइज किस रिस्पेक्ट में बोल रहे हैं कि यहाँ देखो तुम लोग फोटो, ये वाला फोटो जब तुम देख रहे हो तुम्हें क्या नजर आ रहा है, इधर तुम्हें नजर आ रहा है कि इसका जो ये पोर्शन है ये ट्रायंगुलर सा हो गया है पहली बात तो, और दूसरी बात इस पे कुछ एकदम बहुत simplest form of eyes present है। आईज आंखों की तरह नहीं होंगी ना कि आंखें बिल्कुल प्रॉपर प्रेजेंट है, ऐसा नहीं। सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ आईज जो होती थी उनको हम सिर्फ मानते हैं कुछ प्रकार के रिसेप्टर सेल्स होते हैं जो कि धूप छांव का डिफरेंस जज कर पाते हैं कि धूप है या छांव है, ठीक है। तो इनके पास एकदम प्रिमिटिव फॉर्म्स ऑफ आईज हैं और उसको हम लोग बोलेंगे ऑसिलाई। क्या बोलेंगे? ऑसिलाई। हालांकि शब्द ऑसिलाई का इस्तेमाल यहाँ पर, अ, साइंटिफिकली नहीं कर सकते हम लोग, क्योंकि हम बोलते हैं प्रिमिटिव फॉर्म्स ऑफ आईज, सबसे प्रिमिटिव है, ठीक है। ऑसिलाई शब्द का इस्तेमाल हम आगे आने वाले फाइला में जरूर करेंगे, ओके। तो प्रिमिटिव आईज प्रेजेंट है इनके पास में। इनके पास में नर्वस सिस्टम का एक तो पोर्शन सेंसरी एंड पर शिफ्ट हो गया, और क्योंकि इनका एक पोर्शन सेंसरी एंड जो है एंटीरियर एंड पर शिफ्ट हो गया, हम बोलेंगे इस चीज को सिफेलाइजेशन। खाना खाते हैं हम सब लोग, ठीक है, तब हम अपनी खुद की बात करते हैं, हम platyhelminthes की तो बात नहीं कर रहे, हम अपनी बात करते हैं कि जब हम लोग खाना खा सकते हैं तब what are the basic organs which are actually going to help us in identification of food. It will be eyes, ठीक है। Uh, we can smell the food, right? It will be nose. We can taste the food, it will be mouth. We, we can actually hear the, uh, you know, the stimulus around us कि खाना बन गया है, पिज़्ज़ा आ गया है, है ना, ऐसे करके। तो we can hear this also, okay. तो बेसिकली क्या हुआ, हमारा नर्वस सिस्टम ऐसे एक्यूमुलेट हो गया एक एरिया में, वो भी एंटीरियर एरिया में, कि आप खाना आसानी से खा सकें। इंसान खाने के लिए जीता है, कि उल्टा सेंस है, जो भी मानना हो मानो, जीने के लिए खाता है, जो भी बोलना है बोलो, पर ये बात तो इवोल्यूशन प्रूव कर चुका है कि anterior most end of body के ऊपर सेंसरी सिस्टम, नर्वस सिस्टम का एक्यूमुलेशन होता ही है। और जब ऐसा हो गया तो हम एक हेड जैसा कोई चीज के बारे में बात कर पाएंगे, और इसीलिए हम सिफिलाइजेशन का शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसको समझाने के लिए मैंने तुम्हारे लिए एक फोटोग्राफ भी लिया हुआ है। ये देखो, ये हो गया बॉडी का एंटीरियर मोस्ट एंड और ये हो गया बॉडी का पोस्टीरियर मोस्ट एंड, है ना। ऑर्गेनिज्म जिस डायरेक्शन में फूड है उस डायरेक्शन में जाएगा, तो फूड का डायरेक्शन ये हो गया, और फूड के को सेंस करना जो है उसकी जिम्मेदारी एंटीरियर एंड की होनी चाहिए, इसीलिए सेंस ऑर्गन और माउथ जो है वो एक ही डायरेक्शन में शिफ्ट हो गए, समझ रहे हो। और इसको बोलेंगे हम लोग हेड वाला एरिया, और इस फिनोमिना को बोलते हैं सिफेलाइजेशन, मतलब कि नर्वस सिस्टम का एंटीरियर मोस्ट एंड पर शिफ्ट हो जाना, अक्यूमुलेट हो जाना, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ एग्रीगेशन ऑफ, एग्रीगेशन ऑफ और shifting of, shifting of major sense organs, major sense organs, ठीक है, to the, to the anterior most end of body, end of body is called as cephalization, ठीक है। तो ये वाली चीज हमारे समझ आ गई है कि नहीं आ गई है, ठीक है। आगे देखते हैं अब नेक्स्ट पॉइंट, वेंट्रल सरफेस के बारे में बात करते हैं। खाना, अ, वेंट्रल सरफेस के बारे में बात करते हैं। वेंट्रल सरफेस पहले तुम लोग को मैं बता चुकी हूँ, हालांकि फिर भी एक बार दिखा देती हूँ। देखो ये था ऊपरी भाग डॉर्सल और नीचे भाग वेंट्रल, राइट, डॉर्सल वेंट्रल, ठीक है। मैं वेंट्रल साइड की बात कर रही हूँ। हम क्या देख सकते हैं इस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर कि इस ऑर्गेनिज्म के अंदर जो माउथ है ना वो तो नीचे की तरफ है, माउथ की तरह नीचे की तरफ है। माउथ और एनस दोनों का काम ही ये कर रहे हैं। सारे के सारे platyhelminthes में सेम केस नहीं होगा, मैं क्लियरली बोल देती हूँ। सिर्फ planaria के अंदर हमें इस प्रकार का केस नजर आ रहा है। सारे के सारे ऑर्गेनिज्म के अंदर माउथ की लोकेशन पोजीशन थोड़ी थोड़ी वेरिएबल होगी, आगे पीछे की तरफ हो सकती है वो, ठीक है, समझ रहे हो बात को, लेकिन होगी अधिकतर में वेंट्रल साइड पे, अधिकतर में वेंट्रल साइड पे, ठीक है। तो वेंट्रल साइड पे माउथ और एनस होता है और इनके पास इवर्सिबल फेरिंग्स है, इवर्सिबल प्रोट्रूजिबल मतलब कि फेरिंग्स बाहर तक आ सकता है। जस्ट सोचो तुम लोग, हाथ पैर तो नहीं है ना कि खाना ले लेंगे आके, क्या है इनके पास? इनके पास फेरिंग्स ही है, वो फेरिंग्स को बाहर फेंक के और फिर खाना ले सकते हैं, ठीक है। कितना अजीब है ना, पर ऐसा होता है, ठीक है। तो इनका फेरिंग्स बाहर की तरफ प्रोट्रूज करके, इवर्ट आउट करके और फिर ये खाना अंदर की तरफ ले लेते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं प्रोट्रूजेबल फेरिंग्स। क्लियर हो गया। और एक ही अपर्चर माउथ और एनस की तरह बिहेव कर रहा है, इसीलिए हम लोगों को यहाँ पर एनस शब्द को कट कर देना चाहिए, क्योंकि हमको याद होना चाहिए कि यहाँ पर सिर्फ माउथ का वर्णन ही करना है, एनस का नहीं। Is this clear? तो वेंट्रल सरफेस के पास में माउथ हो गया और जेनाइटल पोर भी होंगे। जेनाइटल पोर इस डायग्राम में तो क्लियर नहीं है, ठीक है, लेकिन हम लोग कुछ एक और डायग्राम्स देखेंगे जिसमें जेनाइटल पोर कहाँ है हमें क्लियर हो जाए आगे आने वाले। Don't worry, we will do everything, ठीक है, डोंट वरी अबाउट दैट। ये माउथ और जेनाइटल पोर का पॉसिबिलिटी देखने का जो होता है ये इन सब में क्लियर हो जाएगा, लेकिन इसमें हमें नहीं मिलेगा, ऐसा बोला इन्होंने, ठीक है। मतलब कि ये वेल मार्क्ड होता है कैरेक्टर टर्बिलेरियंस का, ठीक है, परंतु ये ट्रिमेटोडा और सेस्टोडा में इतना ज्यादा मार्क्ड नहीं है। आया समझ में? मैंने मार्किंग गड़बड़ करी है, एक मिनट रुकिए।
हमें ट्रिमेटोडा और सिस्टोडा को लिख देना चाहिए ताकि हमारे लिए क्लैरिटी हो जाए कि कौन ट्रिमेटोडा है, कौन सिस्टोडा है, कौन टर्बेलेरिया है, ठीक है। चलो मैं तुम्हारे लिए लिख देती हूँ यहाँ पर एग्जाम्पल्स। ओके, कलर कौन सा लें कि दिख जाए, ये ले सकते हैं, ठीक है। ये देखो, ये वाला दिख रहा है फर्स्ट, फर्स्ट जो लिखा है ए, ठीक है, ये हमारे पास मेंबर है टर्बिलेरिया का, टर्बिलेरिया है ना। टर्बिलेरिया के पास में हमें माउथ भी दिख जाएगा और जेनाइटल पोर भी दिख जाएंगे आसानी से वेंट्रल साइड पे। बी वाला क्या है, बी वाला भी है हमारा टर्बिलेरिया, ठीक है। सी वाला कौन है हमारा, ये है फ्लूक, और फ्लूक आते हैं कैटेगरी में ट्रीमेटोडा, ट्रीमेटोडा। और जो चौथा दिख रहा है हमें रिबन जैसा, इसको हम लोग बोलते हैं taenia, और taenia आते हैं कैटेगरी में सिस्टोडा, ठीक है। तो आप समझ रहे हो, ये थ्री और फोर के अंदर हमें वेल मार्क्ड माउथ और जेनाइटल पोर इतने नहीं मिल पाएंगे जितने कि हम लोगों को ये टर्बिलेरिया में मिल सकते हैं, मतलब कि वन और टू एग्जाम्पल में मिल सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट हम लोग पॉइंट देखते हैं कि जो ऑर्गेनिजम्स मैंने बताए ये फ्री लिविंग कम है और पैरासाइटिक ज्यादा है, ऐसे ही कहा था ना स्टार्टिंग में। तो पैरासाइटिक का मतलब होता है किसी और पर डिपेंड रहने वाले, किसी और पर डिपेंड रहने वाले हैं तो उनको उनके बॉडी के अंदर अटैचमेंट के ऑर्गन्स भी चाहिए होंगे और खाना लेने के ऑर्गन्स भी हो सकता है कि रिक्वायरमेंट पड़े, ठीक है। तो पैरासाइटिक अडेप्टेशन, अच्छा एक और बात कि किसी ऑर्गेनिज्म की बॉडी में रह के और उनको इधर उधर जाना है तो ऑर्गन्स को बोर कर करके जाना पड़ेगा, वॉल को बोर कर करके जाना पड़ेगा, मतलब कि छेद करते हुए। इस प्रकार के कुछ एक एंजाइम्स इनके पास जरूरी हैं होने, जो कि एंजाइम्स सीक्रेटरी नेचर के हों, लाइटिक टाइप के हों, एक तो ये। दूसरा, इनके पास कुछ चिपकू सिक्रेशन भी होनी चाहिए जिससे कि ये वॉल के ऊपर चिपक सकें, ठीक है। तो इनके पास ग्रेट वैरायटी ऑफ सिक्रेशंस हम लोगों को मिलेगी, कुछ एक लाइटिक सिक्रेशंस, कुछ एक एडेसिव सिक्रेशंस, ठीक है। ऑर्गन ऑफ अटैचमेंट मिलेंगे हम लोगों को, एडिशन मिलेंगे हम लोगों को। पैरासाइटिक अडेप्टेशन में ये सारी चीजें हम लोगों को देखने को मिलती हैं, ठीक है। ये वाला ऑर्गेनिज्म का अगर बॉडी देखते हो तो क्या समझ आता है, देखो ध्यान दीजिए, यहाँ हम लोगों को नजर आ रहे हैं हुक्स, ठीक है, ये कुछ इस प्रकार के हुक्स हैं ऐसे करके, ठीक है। ये हुक जो है ये फंस जाएंगे किसी की बॉडी में, एंकर की तरह काम करेंगे, तो these will work as anchor, anchoring organs, ठीक है। एक तो ये बात है। और फिर आते हैं सकर। सकर कैसे होते हैं स्ट्रक्चर, ये बेसिकली इस प्रकार का है कि तुम मानो कि कोई चीज में सक्शन क्रिएट करके और चिपका दिया जाए और वो निकले ना। ऐसे तुम लोगों ने कई बार किया होगा। ऐसा कब करा होगा जबकि तुम कभी बाय चांस छोटे बच्चे थे और पानी का ग्लास पी रहे हो, ठीक है, <laughs> पानी का ग्लास नहीं पी रहे हो, पानी पी रहे हो, ग्लास तुम्हारे पास ही हाथ में है, ठीक है, और ग्लास लिया तुमने और मुंह पे चिपका लिया, कभी करा ऐसा? और फिर सांस अंदर खींच ली और फिर ग्लास चिपक गया और डिजाइन बन गई। सो निकालने में कितनी मशक्कत लगती है, समझ रहे हो? तो ये सक्शन क्रिएट करके कोई चीज़ को चिपका दिया जाए अगर, तो हम बोलते हैं उस ऑर्गन को सकर। क्लियर हो गई बात, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हो जाएंगे ऑर्गन्स, ठीक है। कौन कौन से हो जाएंगे हमारे पास में, हमारे पास जाएंगे स्पाइंस, हुक्स या सकर्स।
क्यूटिकल क्या होता है? क्यूटिकल वो स्ट्रक्चर है बेसिकली इनकी बॉडी का जो कि बाहरी लेयर है, ऐसी लेयर है जो कि इनको हमारी या किसी और ऑर्गेनिज्म की बॉडी में रहने की पॉसिबिलिटी प्रदान कर रही हो। अब मैंने कहा ऑर्गेनिज्म बिल्कुल स्किन उसकी जो है या लेयर जो है आउटर मोस्ट लेयर, वो अगर उनको प्रोटेक्शन ही ना दे एच सी एल वगैरह से, तो मुझे बताओ क्या ये किसी और ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर सर्वाइव कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। इसीलिए इनके पास में जो वॉल होती है ना, बॉडी वॉल, वो क्यूटिकल कहलाती है, और क्यूटिकल होती ही ऐसी प्रकार की है जिसको हम बोल सकते हैं resistant, resistant to the host body juices, host के बॉडी के जूसेस के प्रति रेजिस्टेंस शो करने वाली। Okay, is this clear to all everyone? चलिए इतना समझ आ गया। एक्सो एंड एंडोस्केलेटन इसके पास नहीं होते हैं, इनके पास में सिर्फ और सिर्फ पैरासाइटिक अडेप्टेशंस होती हैं, जो कि तुम लोगों को लगेगा कि एक्सोस्केलेटन है, पर ये एक्सोस्केलेटन नहीं है, ठीक है। इनके बॉडी में क्या-क्या चीजें हो सकती हैं? क्यूटिकल, स्पाइन और हुक हो सकते हैं, टीथ भी बोलते हैं कभी-कभार अगर हुक्स कोई, और एटसेट्रा, बस इतना, ठीक है। क्या ध्यान रखना है? They don't have any skeleton, they do have some parasitic adaptations which can be either hook, sucker, cuticle, spine, etcetera. Is this clear? ठीक है, ये देखो फोटोग्राफ तुम्हारे लिए लिया वो मैंने जानबूझ के, ताकि क्लैरिटी आ पाए कि how will the hooks appear, ठीक है। तो these will appear somewhat like this, somewhat like this. These are the organs of attachment, we can say, धंस जाएंगे बॉडी के टिश्यूज में ताकि ये चिपके रहें, ठीक है। और we are also able to see the suckers over here, these are also the organ for attachment. ये भी चिपक जाएंगे इस प्रकार से कि इसको मतलब आपने खाना खाया कि पानी पिया कि जो किया, ये जहां चिपकना चाहेगा वहां चिपका रहेगा, अगर ये इंटेस्टाइन में है तो। समझ रहे हो बात को? मतलब कि हमारे एक्सटर्नली फोर्स जो भी हम लोग पुट कर रहे हैं, हम लोग खाना खा रहे हैं, पानी पी रहे हैं, whatever, will not affect their attachment. इतना स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट पावर इनके पास में होगा। ओके, चलो तो अब देखते हैं। अच्छा देख लो ये फोटोग्राफ, ये हमारे पास में फोटोग्राफ है बेसिकली taenia की, ठीक है, taenia का है ये स्ट्रक्चर्स पूरे के पूरे। taenia के हेड पोर्शन को बोलते हैं स्कोलेक्स, क्या बोलते हैं? स्कोलेक्स। ये रहा, ये पोर्शन जो है ना इसको हम लोग बोलते हैं स्कोलेक्स, हेड। फिर आती है शॉर्ट नेक, और फिर आती है हमारे पास में एक इलोंगेटेड टेल जो कि इसमें स्ट्रक्चर में नहीं बनी हुई है पर होती है, ठीक है। हेड पोर्शन को क्यों इतना जूम आउट किया हुआ? क्योंकि हेड पोर्शन के ऊपर ही प्रेजेंट होते हैं यहाँ पर टू रोज ऑफ हुक्स, एक ये रो दिख रही है हम लोग को ऊपर और एक ये रो दिख रही है नीचे, ठीक है। और प्रेजेंट होते हैं चार इस प्रकार के सकर्स, चार सकर प्रेजेंट होंगे इसके पास, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। Short hooks and long hooks दोनों टाइप के इसके पास हुक प्रेजेंट होंगे। And these all things are the site for organ for attachment and no else work. ये मत सोचना प्लीज कि इन सकर की मदद से ही taenia सोलियम खाना भी ले रहा होगा, ऐसा नहीं है, ठीक है, taenia सोलियम के पास में कोई भी डाइजेस्टिव सिस्टम प्रेजेंट नहीं होता। taenia सोलियम जो है वो phylum platyhelminthes का एक ऐसा मेंबर है जिसके पास में माउथ भी नहीं होता और एनस भी नहीं होता। उसकी पूरी की पूरी बॉडी ही न्यूट्रिएंट्स की परमिएबिलिटी प्रोवाइड कर देगी। ठीक है, तो इनके किसी भी सकर के अंदर अपर्चर मतलब कि माउथ जैसा कोई स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं होने वाला है। They will work only as an organ for attachment and no other function. Is this clear to everyone over here? ठीक है, तो पैरासिटिक एडेप्टेशंस में हुक, सकर और स्ट्रक्चर हमें समझ में आ गया है। अब हम आते हैं सीलोम के ऊपर। What is coelom? जिससे मैंने बताया कि सीलोम शब्द का इस्तेमाल हम सिर्फ तभी कर सकते हैं जब हमारे पास मालूम पड़ गया हो कि मेसोडर्म की प्रेजेंस आ गई है। अब हमें यह मालूम पड़ा कि सीलोम तो इनके पास में है नहीं, ये ऑर्गेनिजम्स कैसे हैं? ए सीलोमेट, मतलब इनके पास में ट्रू सीलोम प्रेजेंट ही नहीं है। अगर ट्रू सीलोम प्रेजेंट ही नहीं है तो हमें क्या दिख रहा है यहाँ पर? तो देखो ये दिख रहा है हमें डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, ठीक है, ये हमें दिख रहा है इसकी बाहरी बॉडी वॉल, और हमें दिखनी चाहिए थी बीच में एक स्पेस, परंतु इनकी बॉडी में कोई स्पेस प्रेजेंट नहीं है। इनफैक्ट उस पूरे जगह पर इन्होंने एक टिश्यू भरा हुआ है और उस टिश्यू को ये लोग बोल रहे हैं मेसोडर्मल टिश्यू, पूरा का पूरा ये, और इसी को हम बोलेंगे loosely organised, organised parenchyma. Parenchyma plant में हालांकि पैरेन्काइमा वर्ड का ज्यादा इस्तेमाल होता है, animal kingdom में भी लूजली ऑर्गेनाइज्ड कोई टिश्यू अगर प्रेजेंट है तो हम उसको पैरेन्काइमा बोल सकते हैं। देखो प्लेटीहेलमिन्थ का सेक्शन लिया तो आउटर मोस्ट हमारे पास एक्टोडर्म आ गई, गट की लाइनिंग हमारे पास एंडोडर्म आ गई, और बीच की जितनी भी जगह पॉसिबल हो सकती थी वहां पर जगह नहीं होते हुए एक पूरा सॉलिड कॉम्पैक्ट लेयर बना दी गई लूजली प्रेजेंट सेल्स के द्वारा, और उन सेल्स को हमने बोला पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा, ठीक है, और इस जगह के सेल्स मेसोडर्मल ओरिजिन के होते हैं। ठीक है, तो हमारे समझ आ गए सारे points clearly. Body space between the various organs is filled with a mesenchyme, usually called as parenchyma. This is clear to all. इनमें होते क्या हैं ये? एसीलोमेट, ध्यान रखने का पॉइंट है। ठीक है, सीलोम इज एब्सेंट, इसीलिए बोलेंगे एसीलोमेट। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अब देखो ये डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें, जैसे कि मैंने कहा था इनके पास में माउथ किस प्रकार का होता है। ठीक है, तो अब देखो ध्यान से तुम लोग दिखा रहे हो, ये दिख रहा है जाते हुए, ये है प्लेटीहेलमिन्थ, ये दिख रहा है, ये है प्लेटीहेलमिन्थ। अब देखना है क्या कर रहा है, ध्यान दो, ये देखो, ये इसने फेरिंग्स बाहर निकाला खाने लेके, खाना लेने के लिए, दिख रहा है सबको? मैं एक पॉइंटर से करती हूँ ताकि तुम्हारी क्लैरिटी रहे। देखो ये है प्लेटीहेलमिन्थ, ठीक है, ये प्लेटीहेलमिन्थ जा रहा है, प्लेटीहेलमिन्थ देखो ये फेरिंग्स बाहर निकल रहा है, देखो ये, ये इस ऑर्गेनिज्म के ऊपर से खाना लेने के लिए ये फेरिंग्स को बाहर निकाल रहा है। देखो इसका भी फेरिंग्स बाहर निकला हुआ है, जो नीचे वाला है इसको देखते हैं। ठीक है, एक मिनट वापस आए तो सीन हमारे सामने।
Okay, see this one, this one, ये देखो, ये देखो फेरिंग्स बाहर निकला हुआ दिख रहा है हमें, ठीक है। तो फेरिंग्स को प्रोट्रूड आउट कर सकते हैं ये लोग, इनके पास में फेरिंग्स प्रोट्रूजेबल है, ठीक है, इसीलिए हम लोग बोलते हैं इनकी एबिलिटी होती है फेरिंग्स को बाहर निकाल के और खाने को अंदर लेने की। Okay, it consist of mouth, pharynx and blind intestine. Blind intestine बोले तो अंधा कुआँ इंटेस्टाइन, मतलब कि एक ही अपर्चर अंदर भी ले जाएगा खाने को, एक ही अपर्चर बाहर भी लेके आएगा अनडाइजेस्टेड फीकल मैटर को, ठीक है। लेकिन डाइजेस्टिव सिस्टम किस में बिल्कुल भी नहीं होता, जो मैंने तुमको पहले फोटो दिखाई थी, ये वाला टेप वॉर्म, टेप वॉर्म या taenia के पास में there is no digestive system. मैं यहां लिख देती हूँ digestive system is absent, okay, is absent. चलो भैया इतनी बात क्लियर हो चुकी है अच्छे से, आगे बढ़ते हैं। रेस्पिरेटरी सर्कुलेटरी नहीं होता है हमें मालूम है, एक्सक्रीटरी सिस्टम तो होता है, वो कैसा होता है वो ये देखते हैं। एक्सक्रीटरी सिस्टम में इन ऑर्गेनिजम्स के पास में एकदम प्रॉपर ब्रांचिंग ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होती हैं, कुछ इस प्रकार से, ठीक है, कुछ ऐसे, और हर ट्यूब्यूल के कॉर्नर के ऊपर कुछ एक सेल्स लगे हुए होते हैं, और इन सेल्स को हम लोग बोलते हैं फ्लेम सेल्स। क्या बोलते हैं? फ्लेम सेल्स। देखो तो फोटोग्राफ भी इस प्रकार की लिए मैंने ताकि तुम्हारे लिए क्लैरिटी हो जाए। ये ब्रांचिंग ट्यूबुलर नेटवर्क दिख रहा है, इन इस ब्रांचिंग ट्यूबुलर नेटवर्क को बोलते क्या है? इसको बोलते हैं प्रोटोनेफ्रिडिया, प्रोटोनेफ्रिडिया। और प्रोटोनेफ्रिडिया के पास में कॉर्नर्स पे क्या लगे हुए होते हैं? फ्लेम सेल्स। तो हम लिखेंगे प्रोटोनेफ्रिडिया कंटेनिंग फ्लेम सेल्स, ठीक है। यहाँ पे फ्लेम की बात हो रही है तो बाहर घंटियां बज रही हैं। Okay, protonephridia containing flame cells, ठीक है, इतना आगे समझ। आप देख लो एक और बात यार, ये देखो, ये दिख रहा है फ्लेम सेल, ये दिख रहा है फ्लेम सेल, ये दिख रहा है फ्लेम सेल, ये सारे फ्लेम सेल की शॉर्ट शॉर्ट ट्यूब क्या एक लॉन्ग ट्यूब के साथ जुड़ी हुई है? यस। और ये लॉन्ग ट्यूब जो होगी आखिरी तक जाएगी और ये जाएगी नेफ्रिडियोपोर तक। नेफ्रिडियोपोर नीचे नीचे ओपन होता है, ठीक है। अब देखो क्या होता है, एक फ्लेम सेल को खोल के देखा कि ये फ्लेम सेल में है क्या चीज़ एक्चुअल में, तो समझना फ्लेम सेल इस प्रकार का है कि तुम मानो बाहर से उसमें लाइंस बनी हुई है, मतलब कि फिल्टर टाइप का, ठीक है। तब फ्लेम सेल के अंदर कंटिन्यूअसली एक फ्लेम जो है वो चल रही होती है, ठीक है। तो मैंने कुछ फ्लेजेला टाइप बताया है, ठीक है। तो तुम मानो सीलियरी बीटिंग मूवमेंट चल रही है, मतलब कि कंटिन्यूअसली बीटिंग चल रही है ऐसे ऐसे करके। तो अगर मैंने कहा कि इस प्रकार की कोई मूवमेंट चल रही है तो करंट डेवलप होगा उधर, जहां पर भी कोई मूवमेंट चल रही है तो ऑटोमेटिकली उधर करंट डेवलप होता है। अगर इनकी बॉडी का फ्लूइड जो है वो उस डायरेक्शन में आना चालू हो जाए तो वो उसमें से जो भी फेंकने का सामान है उसको इकट्ठा कर लेंगे, एक्सक्रीटरी वेस्ट को, और पोर करते जाएंगे डायरेक्टली बार बार इस ट्यूब के अंदर। और ये ट्यूब जो शॉर्ट ट्यूब्स हैं, ये सारी की सारी शॉर्ट ट्यूब्स जो हैं, ये की सारी की सारी ट्यूब्स मिलकर एक इलोंगेटेड ट्यूब बनाती हैं, और ये वाली ट्यूब जो है नेफ्रिडियोपोर से इनका जो एक्सक्रीटरी वेस्ट है उसको बाहर की तरफ फेंक देती है।
यहाँ पर एक्सक्रीटरी वेस्ट का मतलब फीकल मैटर की बात नहीं हो रही है। एक्सक्रीटरी वेस्ट का मतलब है इनका, जैसे कि हमारे लिए किडनी क्या योगदान करती है, नाइट्रोजनस वेस्ट को बाहर फेंकना। वैसे इनके लिए ये वाला पोर्शन पूरा क्या काम कर रहा होगा, नाइट्रोजनस वेस्ट को बाहर की तरफ फेंकना, किडनी वाला काम, ठीक है, नाइट्रोजनस वेस्ट एक्सक्रीशन। ओके, इतना समझ आ गया, ठीक है। तो क्या क्या क्लियर हुआ बता दो। यहाँ हमें सीलिया दिख रही है, ये हमें शॉर्ट ट्यूब्यूल दिख रही है, दिख रही है, ठीक है, ये हमें दिख रही है स्लिट लाइक ओपनिंग्स जिसके थ्रू सामान अंदर आएगा। Beating of cilia causes interstitial fluid to be filtered through the slit like openings in the flame cell. जो स्लिट लाइक ओपनिंग्स हैं, बीटिंग ऑफ सीलिया के कारण वो सारी की सारी, अ, अ, फ्लूइड को लेके आ जाएंगे इस फ्लेम सेल के अंदर, ठीक है। As fluid travel through the tubule, जैसे जैसे फ्लूइड ट्यूब्यूल के थ्रू ट्रैवल करता है, काफी सारे कंटेंट को तो हम लोग रीअब्जॉर्ब कर लेते हैं जो काम का है, ठीक है, लेकिन जो काम का नहीं है जैसे कि वेस्ट हो गया, वाटर हो गया, ये सारी की सारी चीजें नेफ्रिडियोपोर है, इससे बाहर की तरफ फेंक दी जाएंगी। इससे ज्यादा और एक्सप्लेनेशन की एक्सक्रीटरी सिस्टम में रिक्वायरमेंट नहीं बैठती है। परंतु ये मैंने इसलिए बताया, ये एनसीईआरटी में नहीं है, पर इसके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत स्ट्रांग रहते हैं। Phylum platyhelminthes के दो सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है, एक है नर्वस सिस्टम, एक है एक्सक्रीटरी सिस्टम। इन दोनों पे क्वेश्चंस हर साल बनने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। मतलब कि अगर आता है क्वेश्चन तो इन दोनों में से उठाया जा सकता है, ऐसा बोल रही हूँ, ठीक है। तो देख लिया, consist of protonephridia with flame cells. इन्हीं फ्लेम सेल को बल्ब भी बोल सकते हैं, इन्हीं फ्लेम सेल को सोलेनोसाइट भी बोल सकते हैं। तो flame cells can also be called as bulb, they can also be called as solenocyte. Is this done? Well understood. Next पे आ गए नर्वस सिस्टम। जैसे कि मैंने कहा this is again a point which is important. क्यों? क्योंकि मैंने तुम लोग को बताया था, याद हो तो, कि सेफेलाइजेशन पहली बार को इनके अंदर हुआ। Aggregation of nervous system on the one end of body which can be said as a head was seen for the very first time in the phylum Platyhelminthes. Here we are able to see that, देखो ध्यान से क्या दिख रहा है, ये दिख रहा है phylum Platyhelminthes, ठीक है। प्लेटीहेलमिन्थ में हमें दिख रहा है यहाँ पर, अगर इसको सेक्शन लेके देख रहे हैं तो हम लोग वो भी वेंट्रल साइड पर कि डोर्सल साइड पर। हमारा नर्वस सिस्टम किधर होता है? डोर्सल। जितने भी नॉन कॉर्डेट हम लोग पढ़ते हैं ना, सारे के सारे नॉन कॉर्डेट, उनका नर्वस सिस्टम किस साइड पे होता है? वेंट्रल, आगे की तरफ, ठीक है। तो ये नर्वस सिस्टम किस तरफ है? वेंट्रल साइड पे है बॉडी के। जहां पर देखो, यहाँ पर हमें दिखते हैं दो गैंग्लिया। ये सेरिब्रल गैंग्लिया क्यों बोले? क्योंकि ये ब्रेन के इक्विवेलेंट है, क्योंकि ये large size group of neurons है और इसीलिए हम लोग इसको ब्रेन के इक्विवेलेंट होने के कारण सेरिब्रल गैंग्लिया बोल देते हैं, ठीक है। सेरिब्रल गैंग्लिया आपस में कनेक्टेड तो है ही सही, cerebral ganglia in cord like structures से भी कनेक्टेड है, ठीक है। कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर्स आपस में भी कनेक्टेड हैं।
तो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से नजर आता है जैसे कि सीढ़ियां प्रेजेंट हैं, जैसे कि लैडर प्रेजेंट है, और इसीलिए इस प्रकार के नर्वस सिस्टम को बोलते हैं लैडर टाइप नर्वस सिस्टम या लैडर लाइक नर्वस सिस्टम। ठीक है, क्या क्या है नर्वस सिस्टम में बता दो। नर्वस सिस्टम में ग्रुप ऑफ न्यूरॉन्स हैं, ठीक है। ग्रुप ऑफ न्यूरॉन्स अगर हेड एरिया में अक्यूमुलेटेड हैं तो वो वन पेयर हैं और उसको हम लोग बोल रहे हैं सेरिब्रल गैंग्लिया। ये ब्रेन के इक्विवेलेंट शब्द हो गया। और इनके पास में एक से लेकर तो तीन पेयर, मतलब कि ये वन पेयर हो गया, ये टू पेयर और ये थ्री पेयर, मतलब इसके ही जस्ट नीचे की तरफ दबी हुई एक और होगी तो टू पेयर मान लो तुम, ठीक है। और इनके नीचे दबी हुई दो और होती तो हम बोल देंगे तीन पेयर, मतलब कि एक, दो और तीन धागे, ठीक है। कैसे समझाऊं, देखो एकदम रफ इमेजिनेशन कराती हूँ, ओके, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इमेजिनेशन नहीं है, पर प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड कि मैं क्या समझाना चाह रही हूँ। ये मैंने सेरेब्रल गैंग्लिया बनाया, ठीक है। अब समझो कि ये, ये तो वन पेयर हो जाता ऐसे कनेक्टेड, पर अगर ये ऐसा होता तो ये टू पेयर हो जाता, और अगर ऐसा होता तो ये थ्री पेयर होता, और ये आपस में कनेक्टेड होते सारे के सारे। समझ आ रही है बात? ऐसा कुछ, ठीक है। तो हमारे सामने जो डायग्राम बना हुआ है इसमें हमें वन पेयर दिख रहा है, पर ये लॉन्गिट्यूडनल नर्व्स जो होती हैं ये एक से तीन पेयर तक हो सकती हैं और ये आपस में कनेक्टेड होती हैं, और जो इनको आपस में कनेक्ट करता है ना उसको हम लोग बोलते हैं कमिशर। ये तो इन सीढ़ियों पर जिन पे पैर रखा जा सकता है उसको हम लोग बोल रहे हैं ट्रांसवर्स कमिशर, और जो डंडे हैं उनको हम लोग बोल रहे हैं लॉन्गिट्यूडनल नर्व्स, और जो डंडे ऊपर जिससे कनेक्टेड है उसको हम लोग बोल रहे हैं ब्रेन लाइक सेरेब्रल गैंग्लिया। समझ गए क्या सीढ़ी का अरेंजमेंट किस प्रकार से है? This is very clear. Nervous system समझ सबको आ गया। रिप्रोडक्शन पे आते हैं। रिप्रोडक्शन इनके अंदर दो तरीके से हो सकता है, या तो एसेक्सुअल हो सकता है या तो सेक्सुअल मोड हो सकता है। एसेक्सुअल मोड में तुम लोग को पहले भी पढ़ाया हुआ मैंने कि इनके पास में prominent mode of asexual reproduction के अंदर फ्रेगमेंटेशन एंड रीजनरेशन है और फिजन भी हो सकता है। तो एक है फ्रेगमेंटेशन एंड रीजनरेशन, ठीक है, जो कि हमें दिख रहा है साइड में, है ना, animal kingdom के अंदर। नहीं, मैंने ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ाया था, हाँ ठीक है। फ्रेगमेंटेशन एंड रीजनरेशन, ठीक है, ये पॉसिबिलिटी है। एक तो देखो किस प्रकार से टूट टूट के हर एक फ्रेगमेंट नए planaria को राइज दे सकता है, और इसके अलावा ये लोग बाइनरी फिजन भी परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है, ओके। चलिए, तो ये हमारा समझ आ गया। फिर है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में प्रेजेंट होता है तो ये ऑर्गेनिजम्स किस प्रकार के होते हैं, तो हमें ये समझना पड़ेगा। हम कुछ एक पॉइंट्स देखते हैं। देखो ये एक मेरे पास let us suppose कि planaria है, planaria, ठीक है, इसके पास में क्या दिख रहा है मुझे? मैं, मुझे दिख रहा है इसमें एक तो ओवरीज नजर आ रही है, राइट, ये रही ओवरीज, राइट। मुझे टेस्टीज भी नजर आ रही हैं और मुझे ये एक एक नहीं, इनफैक्ट मल्टीपल नजर आ रही है, multiple ovaries and multiple testes, right. इनके पास में इवर्टेबल पीनिस भी प्रेजेंट है, जो कि ये है शॉर्ट ओवर हियर, ठीक है। इनके पास में जेनाइटल पोर भी प्रेजेंट है, जो कि वेजाइना के इक्विवेलेंट हो गया, वेजाइनल कैनाल के, वेजाइनल ऑरिफिस के इक्विवेलेंट हो गया। ये पीनिस हो गया, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। अब समझो कि इनकी बॉडी के अंदर दोनों ही रिप्रोडक्टिव सिस्टम प्रेजेंट तो हैं, पर मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पहले मैच्योर हो जाता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के कंपैरिजन में, तो इनके अंदर सेल्फ फर्टिलाइजेशन के चांसेस तो नहीं है, ठीक है। तो फिर फर्टिलाइजेशन कैसे होगा? क्रॉस, मतलब कि भले ही तो ये ऑर्गेनिज्म बाइसेक्सुअल हैं और ये ऑर्गेनिज्म हर्माफ्रोडाइट हैं, फिर भी इनके अंदर मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की अर्ली मैच्योरिटी के कारण से रिप्रोडक्शन में दो पार्टनर्स की रिक्वायरमेंट बैठेगी और हम बोलेंगे फर्टिलाइजेशन कैसा हो जाएगा? क्रॉस फर्टिलाइजेशन। मतलब कि हो सकता है किसी और planaria के फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डेवलपमेंट हो गया हो, हम मान लेते हैं ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डेवलपमेंट हो चुका है इसके अंदर, और मैंने क्या दिया, इसमें मेल का हो चुका है ऑलरेडी, ठीक है। तब हम बोलेंगे कि ये म्यूचुअल एक्सचेंज के, अ, थ्रू जो है फर्टिलाइजेशन करेंगे, बॉडी के अंदर करेंगे, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा, एक्सटर्नल नहीं, ठीक है। तो क्रॉस फर्टिलाइजेशन है और फर्टिलाइजेशन कैसा है? इंटरनल, इंटरनल फर्टिलाइजेशन भी है, ठीक है। समझ आ गया सभी को? चलो, तो ये बातें क्लियर हो चुकी हैं, cross and internal, okay done, this is done, ठीक है। तो देख लो, वापस आ जाओ इस पर। अच्छा, मैं यहाँ से ये इरेज कर दूँ, मालूम पड़ा कि कोई और जो है ये सोचे कि ये मेल है और ये फीमेल है, ऐसा है नहीं, है ना, ये उस समय बिहेव ऐसे कर रहे हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। Sexes are united, that is hermaphrodite, with very few exceptions. The very few exception में एक एक्सेप्शन है, उसको हम लोग बोलते हैं बिलहार्जिया, जिसका मैं आगे भी वर्णन करूंगी। बिलहार्जिया को ही हम लोग शिस्टोसोमा बोलते हैं, तो मैं शिस्टोसोमा लिख देती हूँ उसको, शिस्टोसोमा इज एक्सेप्शन, ठीक है। अच्छा चलो, क्रॉस फर्टिलाइजेशन मोस्ट में होता है। सेल्फ फर्टिलाइजेशन सिर्फ एक में हो सकता है, वो है taenia. Taenia is an exception हमेशा। इंटरनल होता है फर्टिलाइजेशन और लाइफ साइकिल कॉम्प्लिकेटेड होती है, मतलब कि इनके अंदर लार्वा की प्रेजेंस हमें देखने को मिलेगी, मतलब कि डेवलपमेंट कैसा हो गया, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, ठीक है। इतनी बात ध्यान रखनी है। अच्छा आगे देखते हैं, क्लासेस कितनी हैं इनकी, तीन क्लासेस हैं इनकी, थ्री क्लासेस।
मैं एक आधी पॉइंट तुम्हारे लिखती हूँ यहाँ पर, टर्बिलेरिया, ट्रीमाटोडा और सिस्टोडा। टर्बिलेरिया के मेंबर्स जितने भी हैं they are all free living members, free रहते हैं ये, ठीक है, ये किसी पर डिपेंडेंट नहीं है। परंतु ट्रीमाटोडा और सिस्टोडा के मेंबर्स जो हैं ये दोनों कैसे हो जाएंगे? Parasitic forms, they are going to be the parasitic forms, ठीक है। टर्बिलेरिया जो है इसके मेंबर्स के अंदर हमारे पास एग्जाम्पल आते हैं planaria, ठीक है, planaria को ही डुगेसिया भी बोलते हैं, और एक एग्जाम्पल आता है बाइपेलियम, और इतने एग्जाम्पल काफी हैं। ट्रीमाटोडा को हम बोलते हैं generally fluke, liver fluke, blood fluke etcetera, ठीक है, चाइनीज लिवर फ्लूक है ना, ऐसे बहुत सारे अलग अलग फ्लूक आ सकते हैं। चाइनीज लंग्स फ्लूक था, सॉरी वो लिवर फ्लूक नहीं। एक एग्जाम्पल दिख रहा है फैसियोला, फैसियोला को बोलते हैं लिवर फ्लूक, ठीक है, अ, कलर चूज करें तो लिवर फ्लूक, ये वाला क्या हो जाएगा लिवर फ्लूक। ये शीप के और स्नेल के ऊपर डिपेंड रहता है, दो होस्ट रहते हैं इसके लिए। शिस्टोसोमा को हम लोग बोलते हैं ब्लड फ्लूक, ब्लड फ्लूक, ठीक है। और पैरागोनिमस जो होता है ये कोई चप्पल का नाम नहीं है, पैरागोनिमस को हम लोग बोलते हैं चाइनीज लंग्स फ्लूक, ठीक है। अच्छा, सिस्टोडा के मेंबर्स में taenia सोलियम, taenia सोलियम को बोलते हैं क्या? टेपवर्म। लेकिन कौन सा टेपवर्म? तो हम बोलेंगे ये हो जाएगा कैटल, और एक तो ये कैटल वर्ड इस्तेमाल करना है हम लोग को और एक पिग इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो taenia सोलियम हो जाता है pork tapeworm, pork tapeworm, pork शब्द पिग के लिए इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है, पोर्क टेपवर्म। और taenia सैजिनेटा शब्द हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं बीफ के लिए, और बीफ कैटल्स के रेस्पेक्ट में होता है, तो ये कैटल के मांस में मिलेगा बीफ टेपवर्म, ठीक है। और इकाइनोकोकस को हम लोग बोलते हैं hydatid worm, dog tapeworm. ये हमने जो ऑर्गेनिजम्स के नाम लिखे हैं ना, ये वो ऑर्गेनिजम्स हैं जिनकी बॉडी में ये जाके अटैक करने की टेंडेंसी रखते हैं, उनकी बॉडी में रहते हैं पैरासाइटिक तरीके से, ठीक है। तो हो गए टर्बिलेरिया के मेंबर्स हो जाएंगे हमारे पास में ट्यूबलाइट, सॉरी इसका निमोनिक बताया था, बता देती हूँ तुम लोगों को भी, ठीक है। इसका निमोनिक है एक, इसका मैंने बना रखा था टी यू याद रखेंगे तो टी यू से हमें टर्बिलेरिया याद आएगा, तो टर्बिलेरिया में याद रखना ट्यूबलाइट, एक मूवी आई थी सलमान खान की, ठीक है, और वो मूवी जो थी वो कोई बहुत फलदायी नहीं हो गई थी, अच्छी नहीं चली थी, तो हम याद रखेंगे ट्यूबलाइट का क्या होता है, ट्यूबलाइट डूबी, डुगेसिया और बाइपेलियम, ट्यूबलाइट का क्या हुआ, डूबी, ठीक है, ट्यूबलाइट डूबी, ठीक है। और फिर नेक्स्ट क्या याद रखते हैं हम लोग, ट्रीमेटोडा। ट्रीमेटोडा में क्या याद रखते हैं, ट्रक, ट्रक, ठीक है। तो ट्रक में याद रखना पाथवे पर फंसा, ठीक है। पाथवे क्या है? पैरागोनिमस। पर में क्या हो जाएगा हमारा? पैरागोनिमस, और ये हो जाएगा हमारा फैसियोला। और ये क्या था यार? पाथवे से, ओ हाँ सॉरी, इसमें चेंज होगा थोड़ा सा, एक मिनट। यहाँ हम लिखेंगे टायर, पाथवे से फिसला, ऐसा था। नेमोनिक सडनली याद आया तो सडनली बता रही हूँ, रुक जाओ यार, ठीक है, एक मिनट। हाँ, नेमोनिक में है आ, फंसा क्यों था, हाँ ओके। ट्यूबलाइट से हम सलमान खान याद रखेंगे, और सलमान खान से हम याद रखेंगे उसका एक रिलेटेड केस था, है ना। प्लीज़ फैन बेस जो भी हो नाराज़ ना हो, it is just a thing, ठीक है, क्योंकि मैं भी देखती हूँ मूवीज इसलिए, है ना। तो देखो अभी सलमान खान की बात है, ट्यूबलाइट, डूबी और टायर याद रखेंगे। ट्रिमेटोडा से टायर याद रखना, टायर, पाथवे मतलब कि पैरागोनिमस, पर मतलब पैरागोनिमस, सॉरी पाथवे से फिसला, हाँ से हो जाएगा हमारा शिस्टोसोमा और फिसला हो जाएगा हमारा फैसियोला, ठीक है, पाथवे से फिसला, ओके। ये पहले मैं बनाती थी, पता नहीं मुझे क्यों अभी क्लिक हो गया है ये निमोनिक, पाथवे से फिसला, ओके, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है कार कौन सी थी, ठीक है, कार याद रखेंगे अपन टाटा, टाटा इऑन याद रख लो, टाटा इऑन, ठीक है, होती नहीं है लेकिन टाटा इऑन, ठीक है। taenia सोलियम, taenia सैजिनेटा और इकाइनोकोकस, इतने एग्जाम्पल्स हम लोग को याद रखना है phylum Platyhelminthes के, मुझे लगता है तुमको याद रह जाएंगे। श्योर, डन डन, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल देख रहे हैं हम लोग शिस्टोसोमा, जो कि तुम्हारे पास यहाँ आया था, देखो ये, इसी को मैंने एक बार पहले बिलहार्जिया लिखा है कहीं पर, अगर तुम्हें याद हो तो। इसी को मैंने कहा था कि बिलहार्जिया भी बोलते हैं, शिस्टोसोमा भी बोलते हैं, ठीक है। तो बिलहार्जिया बेसिकली एक ऐसा एग्जाम्पल है ना जो कि यूनिसेक्सुअल फॉर्म है, यूनिसेक्सुअल, लेकिन लगता ऐसा है कि बाइसेक्सुअल है, मतलब लगता है कि सेम बॉडी में दोनों ही गोनाड्स हैं, पर ऐसा है नहीं। इनफैक्ट इनके रहने का तरीका बहुत अलग है। अलग कैसे है कि हम बोलते हैं मेल और फीमेल जो है एक ही बॉडी के अंदर रहते हैं, ठीक है, they live in one body, okay. तो female and male bodies are associated in a manner that appears single body, ऐसे लगती है, ठीक है, ओके। चलिए, ये बॉडी जो है ये मेल बॉडी है और ये बॉडी जो है ये फीमेल बॉडी है, और हम हमेशा बोलते हैं कि इन ऑर्गेनिजम्स के अंदर the female member lives in the gynecophoric canal of male, ठीक है, female members lives in gynecophoric, gynecophoric Phoric canal of males, ठीक है। तो ये जो कैनॉल दिख रही है ना, कैविटी जिसके अंदर ये दिख रहा है प्रेजेंट ऑर्गेनिज्म, इस कैनॉल को बोल रहे हैं हम लोग गायनेकोफोरिक कैनॉल, ठीक है। और ये है शिस्टोसोमा, इसी को बोलते हैं बिलहार्जिया, डिजीज को बोलते हैं बिलहार्जियासिस, ठीक है। हालांकि पहले स्टेट पीएमटीज वगैरह के लेवल पर अ, इनकी लाइफ साइकिल्स से भी क्वेश्चंस आते थे, आजकल इनकी लाइफ साइकिल्स से क्वेश्चंस जनरली नहीं आते हैं, taenia वगैरह से या हम बोलें, अ, फ्लूक वगैरह से, लेकिन फिर भी एक हम लोग यहाँ पर लाइफ साइकिल शॉर्ट में पढ़ लेते हैं और वो है हमारी life cycle of Fasciola hepatica, liver fluke, ठीक है। इसकी लाइफ साइकिल एकदम शॉर्ट में बता रही हूँ, देखो ध्यान देंगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। एडल्ट जो रह, एडल्ट जो है फैसियोला हेपेटिका का, वो शीप की बॉडी में रहता है, ठीक है। एडल्ट जो है फैसियोला हेपेटिका की वो शीप की बॉडी में रहता है, ठीक है। शीप की बॉडी में रहता है, शीप की बॉडी में रिप्रोड्यूस करता है और रिप्रोड्यूस करके वो एग्स ले करता है और उन एग्स के अंदर होते हैं एम्ब्रियो। ये एग है और इस एग के अंदर है एम्ब्रियो, और एम्ब्रियो जो है वो बाहर फीकल मैटर के थ्रू बाहर आ जाता है और फीकल मैटर के थ्रू बाहर आने के ऊपर उसको ह्यूमिडिटी मिलती है, मॉइस्चर कंटेंट मिलता है, सनलाइट मिलती है, जिसके कारण एग हैच होते हैं और हैच होके एक लार्वा बनता है। उस लार्वा को हम लोग बोलते हैं मिरासीडियम लार्वा, ठीक है। ये मिरासीडियम लार्वा पूरा का पूरा सीलिया वाला होता है, सीलिया होता है इसमें, ठीक है। ये मिरासीडियम लार्वा अगर किसी पानी के स्रोत के आसपास आ जाए, मतलब कि किसी वाटर बॉडी में मिक्सअप हो जाए, तो ये तैर तैर के पहुंचता है, एक स्नेल की बॉडी को ढूंढता है। मिरासीडियम लार्वा क्या करता है, तैरता है और एक स्नेल की बॉडी को ढूंढता है। स्नेल की बॉडी के अंदर एंटर होता है और एंटर होने के बाद एक अलग स्टेज बनाता है, उस स्टेज को बोलते हैं स्पोरोसिस्ट लार्वा। लार्वा से लार्वा बन रहा है, मिरासीडियम लार्वा से क्या बन रहा है, स्पोरोसिस्ट लार्वा। एक स्पोरोसिस्ट लार्वा पांच से आठ और लार्वा बनाता है और उन हर लार्वा को हम लोग रेडिया लार्वा बोलते हैं। ये भी बॉडी के अंदर ही हो रहा है, ठीक है। तो क्या क्या हुआ, एडल्ट फैसियोला जो था वो एडल्ट फैसियोला जो है वो रहता है एक शीप की बॉडी में, गोट की बॉडी में, कैटल की बॉडी में, ठीक है। और वो, अ, रिप्रोड्यूस करके एग्स बनाता है। एग्स के अंदर एक एम्ब्रियो होता है, एम्ब्रियो को बोलते हैं मिरासीडियम, जो कि एग बाहर जब आता है और उसको मॉइस्चर कंटेंट प्रॉपर मिलता है, सनलाइट प्रॉपर मिलती है, वाटर कंटेंट मिलता है, तो एग हैच होता है और बनाता है मिरासीडियम नाम का एक लार्वा।
मिरासीडियम जो लार्वा बन जाता है, ये लार्वा जो है ये फिर स्नेल की बॉडी के अंदर एंटर होता है और स्नेल की बॉडी के अंदर बनाता है स्पोरोसिस्ट और रेडिया। स्पोरोसिस्ट बनाता है पहले तो, और स्पोरोसिस्ट फिर बनाता है पांच से आठ रेडिया। हर एक रेडिया जो है, हर एक रेडिया जो है वो सर्केरिया बनाता है। कितने? चौदह से सोलह सर्केरिया। देखो तुम लोगों को रेडिया की बॉडी दिख रही हो तो रेडिया की बॉडी में तुम्हें सर्केरिया ज्यादा दिख रहे हैं कि नहीं? ये देखो, ये एक सर्केरिया है, ये और ज्यादा दिख रहे हैं हमें तो, राइट। तो ये बेसिकली बहुत सारे सर्केरिया बनाता है और सर्केरिया स्नेल की बॉडी से बाहर आते हैं दोबारा से। स्नेल की बॉडी से बाहर आने के बाद में सर्केरिया तैरते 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 वाटर की जो मतलब रिवर सोर्स है मान लो या पॉन्ड है उसके किनारे पे आके और जो वहां पर प्लांट लगे होते हैं ना उसके ऊपर बैठ जाते हैं रेस्ट करने के लिए। और जब वो रेस्ट करने बैठते हैं तब वो अपने आसपास एक लेयर सिक्रेट कर लेते हैं इस आशा में कि कोई और कैटल आके उन्हें खा ले। और जैसे ही वो कैटल उन्हें आके खा लेगी ना तब वो उसकी बॉडी में जाके अब फिर से रिप्रोड्यूस करना स्टार्ट करेंगे। बात समझ में आई? तो इस हिसाब से लाइफ साइकिल चलती है। सोचो कि इनकी हर बॉडी की एक स्टेज या लेवल जो है वो ये डिसाइड करती है कि अगर ये सक्सेसफुल होगी तो ही ये आगे की तरफ प्रोसीड ऑन हो पाएंगे, अदरवाइज नहीं। इस प्रकार की लाइफ साइकिल को हम लोग इजी लाइफ साइकिल तो डेफिनेटली नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे कॉम्प्लिकेटेड लाइफ साइकिल। ठीक है, तो क्या क्या हुआ बता दो मुझे। पहले तो यहाँ पे मैं बोलूंगी एडल्ट है, तो कितने होस्ट हो गए? एक होस्ट है प्राइमरी होस्ट जिसका नाम हो जाएगा गोट या शीप, और एक होस्ट हो गया इसका सेकेंडरी होस्ट जो कि हो जाएगा स्नेल। ठीक है, स्टेजेस के नाम क्या क्या लिख देती हूँ मैं यहाँ पर। एडल्ट जो था उसने लिवर ऑफ शीप के अंदर रिसाइड किया, ठीक है, फिर रिप्रोड्यूस भी किया, ठीक है, एग्स ले कर दिए, ठीक है, एग्स जो हैं वो आ जाएंगे फीकल मैटर के साथ, एग्स इन फीसेस, क्योंकि इंटेस्टाइन से होते हुए सारे फीसेस में ही आएंगे। बाइल जूस कहाँ जाता है? इंटेस्टाइन में। इंटेस्टाइन से फीकल मैटर कहाँ जाता है? बाहर। एग्स इन फीसेस आ जाएंगे जब, तो फीसेस में आने के बाद एग्स जो हैं उनको क्या मिलेगी? सनलाइट प्रॉपर एंड मॉइस्चर मिलने के कारण एग क्या हो जाएंगे? हैच। हैच होके लार्वा बनेगा, उसको बोलते हैं हम लोग मिरासीडियम। मिरासीडियम लार्वा जो है वो आगे की तरफ क्या करेगा? स्विम, और वो पहुंचेगा किसकी बॉडी में? स्नेल की बॉडी में। स्नेल की बॉडी में पहुंचने के बाद वो क्या बनाएगा? स्पोरोसिस्ट। स्पोरोसिस्ट, ठीक है, स्पोरोसिस्ट जो है वो बनाएगा पांच रेडिया। हर स्पोरोसिस्ट पांच रेडिया बनाएगा। हर रेडिया जो है वो बनाएगा चौदह से सोलह सर्केरिया।
हर चौदह से सोलह सर्केरिया जो है ये स्नेल की बॉडी के बाहर आ जाएंगे, out from body, out from body, और फिर ये स्विम करेंगे और ढूंढेंगे कोई वेजिटेशन, वेजिटेशन मतलब कि प्लांट्स, ठीक है। और वेजिटेशन ढूंढने के ऊपर वहां जाके वो करेंगे rest in the form of metacercaria, in metacercaria, ठीक है। टोटल लार्वास कितने हुए देख लो, एक हो गया हमारे पास में मिरासीडियम, एक हो गया हमारे पास में स्पोरोसिस्ट, एक हो गया हमारे पास में रेडिया, ठीक है, रेडिया, एक हो गया हमारे पास में सर्केरिया, अरे ये क्या हो रहा है, सर्केरिया, एक हो गया हमारे पास में मेटा सर्केरिया। पांच है, एक दो तीन चार और पांच। इनकी इसी प्रकार से सीक्वेंस याद होनी चाहिए। सीक्वेंस याद होने के लिए हम क्या करेंगे, मिरासीडियम, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया और मेटासर्केरिया था ना, हम्म, ठीक है। इसके लिए भी एक नेमोनिक बता देती हूँ, याद रह जाएगा तुम्हें, ठीक है। ये लार्वा ऐसा बोल रहा है, मैं सो रहा चिल्लाओ मत, ठीक है। तो इस नेमोनिक से तुम्हें इसके सारे लार्वा के नाम याद रह जाएंगे, मैं सो रहा चिल्लाओ मत, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, इतने से ज़्यादा phylum platyhelminthes में आजकल क्वेश्चंस नहीं बनते, हालांकि लाइफ साइकिल और भी है। If you all want, uh, by the completion of chapter we will try to take more life cycles. If you all want to study, मैं taenia की लाइफ साइकिल भी पढ़ा दूंगी, ठीक है, पर तुम बोलना मुझे कि कमेंट में कि पढ़नी है या नहीं पढ़नी है। And we have complete with the phylum Platyhelminthes. मुझे लगता है शायद सबको समझ आ गए हैं, सारे एग्जाम्पल्स भी क्लियर हो गए, नाम भी याद रह जाएंगे, ठीक है। तो bye everyone, will meet in the very next lecture now. अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे phylum एस्केलमिन्थीस और उसके बाद हम पढ़ेंगे phylum एनालिडा। इस प्रकार से नॉन कॉर्डेट हम लोग कंप्लीट करेंगे, अ, जल्द ही तीन चार लेक्चर्स के अंदर। Okay, so bye everybody, please do not, uh, forget to share the reviews of the lecture कि तुम्हें पसंद आया नहीं आया, and do not forget to like, share and subscribe.